कहानी की श्वात में 1973 का समय दिखाये जाता है चपचिली में राश्रेतिक दंगे हो रहे थे और पूरी सरकार एस्तिर हो चुगी थी अमें जिसका नम लीना है लीना जब अपने पाइलेट और अपने कॉलिक के साथ फलाइट से वापिस आ रही थी तब यो अपने बॉइफरेंट डेनियल को रेखती है जो चिली के लोग के साथ मिलकर सेलोडोर को स्पोर्ट कर रहा था लीना अपने साथी से गरती है कि वो उन्हें चार दिन बाद मिलेगी और इसके बादो डेनियल के साथ उसके घर जाती है जहां पर चिली के राश्टती सेलोडोर के बहुत सरे पोस्टर सोते हैं दरसल डेनियल सेलोडोर के पोस्टर बना कर चिली के लोग की प्रोटेस्ट में मरत करते हैं हालांकि धोनो जर्मन है है पर चिली में दोनों की जिन्दी बहुत अच्छी है इनकी जिन्दी बहुत अच्छे से कड़ रही है पर अगली सुबह डेनियल को उसकी साथ्योग आते हैं जिसके बाद डेनियल पूरी तरह से परेशान हो जाते हैं प्रीना वो बताता है कि अगोस्टों पिनोशे जो कि या का प्रेस्टेंट बनना जाता है उसने पूरी चिली पर कब्जा कर लिया है उसकी आर्मी उन लोग को पकड़ रही है जो सेलोडोर को स्पोर्ट कर रहे हैं अभी लोग भागने के लिए घर से भार आते हैं बाहर इन इन दोनों को एक कैम्प पे ले जाए जाता है जहां पर और भी बहुत रही लोग थी और थभी आर्मी वाले एक आदमी उलाते हैं जिसका चेहरा ढखा हुआ था और वो लाइन में खड़ी लोग की पहचान कर रहा था जो सेलोडोर के स्पोर्टर्स थे और जो सेलोडोर के स्पोर्टर्स होते हैं आर्मे वाले उनको गोली मार रहते हैं फादमी डेनियल को भी पहचान जाता है और खहता है कि यह सेलोडोर के पोस्टर बनाता है और आर्मी सोल्टर्स से मारते नहीं है लेकिन उसे दूसरी जिगह भेज़ देते हैं और एगले इस हुए लीना और और भाकी लोगे छोड़ दिया जाता है। पर ये डेनियल की मदद करने से मला कर रेते हैं और कहते हैं कि प्रोटेश की लड़ाई किसी एक इंसान के लिए नहीं है हमारे पास और भी बड़े-बड़े मुद्धे हैं जिन पर हमें लड़ना है और वैसे भी हम छुपने जा रहे हैं फई डेनियल को दिखाए जाता है जिससे बुड़ी तरह से टोल्चर किया जा रहे हैं उसे मारा जा रहे हैं उसके धिमाग पर इलेक्ट्रिक शोक दिये जाती हैं जिससे डेनियल बेहोश हो जाता है फई लीना कोलोनिया के बारे में जानने के लिए एक आदमी से मिलती है वो आदमी बताता है कि इस देगर जाना बहुत अरसान है पर वापिस आना नामुम्कित इसके बार लीना खुद एक नन बनकर कोलोनिया जाती है और वापि उसकी मुलाकात एक बूड़ी औरत से होती है जो से अंदर ले जाती है ये जगह किसी जेल से गम नहीं होती वो औरत लीना को एक कमरे में जाने के लिए कहती है उस कमरे के अंदर पोल शेफर बैठा होता है और लीना से बुझते हैं तुम्हें आपे क्यों आई हो लीना कहती है कि मैं इश्वर के प्रती अपना पूरा जीवन समर्पित करना जाती हूं और मैं चानती हूं कि तुम्हें एक पवित्र आत्मा हो तुम इश्वर समान हो हलां कि पॉल शुरू में उस पे शक करता है पर लीना उसे अपने बातों के चाल में फसा लेती है और पॉल को उस पे विश्वास हो जाता है इसके बाद वो बुड़ी ओरत लीना को एक रूम में ले जाती है जहां पे और भी बहुत सरे बैड होते है कुछी दिर में वापे सभी लड़किया आ जाती है इन सब को खाने के लिए टेबलेट दी जाती है किसी को कुछ भी नहीं पता कि ये टेबलेट उनको क्यों दी जा रही है जहां पे लड़कियां बच्चे और पुरुष सब अलग अलग जगर पे रहते हैं जो किसी खास मोके पर ही इकठा होते है अगली सुवह लीना से आलू के खितों में काम करवाई जाता है और उसी रात यहाँ पे एक आदमी की मौत प्यों जाती है जिस वज़े से सभी औरतों और पुरुषों को एक हौल में बुलाई जाता है जहाँ पर पौल उस आदमी की आतमा से बात करने की कोज़िश करता है सब उसकी बात पर यकीन भी कर लेते हैं पर लीना जानती है कि आदमी ढोंग कर रहा है वही डेनियल को दिखाए जाता है जिसे यही पर एक काल खाने में रखा गया है उसे कार खाने में काम करने के लिए रखा गया है डेनियल की दिमागी हालत पुरी तरह से डिश्टरब हो चुके है उसे ये भी निपता क्यों कौन है यहां पे डेनियल को हंस के नम से बुलाए जाता है ताए उसे कभी अपनी असलेत के बारे में पता ना चुले अब रात को जब लीना अपने सभी सात्यों के साथ सो रही थी सभी वापे वो और लेडी आती है जो उन सभी लड़कियों के इंचार्ज है और इन में से एक लड़कियों को अपने साथ ले जाती है और ये देखकर लीना उसका पीशा करती है लीना किर्की से रेखते है कि वो लड़की अंदर बैठी है और उसके सामने बहुत सरे आदमी बैठे है दरसल वो इनी में से एक आदमी के साथ शादी करना जाती है जिससे वो तीन साल पहले मिली थी और पोल को ये बात पता चल जाती है इसलिए उस आदमी को बुलाता है और खहता है कि इस लड़की के अंदर बुरी आतमों का सह है तुम्हें से सजाद देनी होगी और इस आदमी को ना चाहते हो भी उस लड़की को जिससे वो प्यार रहते हैं उसे मारना पड़ते है इसके बाद पौल यहाँ पे जितने भी लोग बैटे होते है उन सब को उस लड़की को सजा देने के लिए कहते है लीना खिरकी से ये सब देख रही थी और वहीं उसे डेनिल पे दिखता है जो अजीब अजीब हरकते कर रहा था उसमझ चाती है कि इसकी दिमागी हालत ठीक नहीं है पर तब एक आदमी लीना को देख लेता है पर इससे पहले की पौल उसे देखता लीना भाग कर अपने कमरे में आ जाती है और अपने बेर्ट पे सो जाती है फोल है आपे आता है और देखता है कि सभी लड़किया सो रही है इसलिए इसलिए इन सभी लड़कियों की इंचार्ज को बुरी तरह से मारता है पर उसे कहीं न कहीं शर्ट जरूर है कि वो लड़की कोई और नहीं बलकि लीना ही है इसलिए अगली रात एक बार फिर से आदमियों की उसी तरह से गेधरी होती है जिस तरह एक रात पहले होती है और सब के सामने लीना बैठी होती है पोल सब को गहता है कि लीना के अंदर पूरी आत्मा है वो लीना को मारता है और सब को उसे मारने के लिए गाता है वहीं दूसरी तरब देनियल को दिखाये जाता है देनियल की धिमागी हालत एकडम सही है वो सिर पागल होने का नाटक कर रहा है और अब वो वाँसे टोश लेकर भार निगलता है कि वो यहां से भाग से पर उसका पेर एक तार से टगड़ाता है जिस वज़े से हाल का साइरन बच जाता है और हॉल में वेटे सवी आदमी जो लीना को मारने वाली थी वो सब के सब भार आ जाते है देनियल लोही की दिवारों को लांगना चारता है पर उसे पिछली का एक जोड़दार छटका लगता है जिस वज़े से वह बहुश हो जाता है सब को लगता है कि दिमागी आलत सही नहीं है इसलिए शायद वया तक आ गया अवलीना को भी यहां पे चार मेने से ज्यादा वक्त होड़ चुग है पोल कोलोनिया में रहने वालों के साथ नार शिर्फ अट्याजार गरता है बल्कि वो छोटे बच्चों का शोशन भी गरता है आपको इस तिनों बाद यहां कोलोनिया के अंदर कुछ कैस्ट आते है और जब भी कोलोनिया में कैस्ट आते है तो मेल्स और फीमेल्स तोनों इनका एक साथ स्वागत करते हैं वो भार से आईवे गेश्ट को ये दिखाती है कि या सब कुछ बहुत अच्छा है शाहन की जिंदगी खुशहाल है और पहली बार डेनियल लीना को देखता है देनियल लीना का हाथ पगड़ लेता है लीना कहती है कि आज उसकी आलू के गुदाम में ड्यूटी लगी है वो उसे रात को वहाँ पे मिले और जब देनियल का इंचार सब को ड्यूटी दे रहा था तो देनियल गार्ड से ड्यूटी ले लेता है और वो आलो के गुजाम में पहुंच जाता है जहाँ पर लीना होती है जहाँ पर डेनियल लीना से माफ़े मांगता है चोगी उसे लग रहा था कि उस दिन उसके फोटो किसने से लीना आज उसके साथ याप पर फसी हुई है पर लीना उसे बताती है कि उसे चोड़ दिया गया था और वो यहाँ पे सिर्फ उसके लिए आई है बात करते करते रेनियल का पेर एक नीचे खोकरी जिगा से टकराता है और जब उसे लगो देखते हैं तो वो एक तहखाना था और डेनियल जब अंदर जागे देखता है तो यहाँ एक लंबरी सुरंग थी वो थीरे देरे आगे बढ़ता है तब ही भार लीना को गाड़ी की आवाज आती है लीना डेनियल को आवाज लगाती है और तहखाने के धकन को उपर से बंद कर देती है अब यहाँ लीना की इंचार जाती है और उसे अपने साथ ले जाती है वही डेनियल जब सुरंग में आगे बढ़ता है तो वो उस रूम को भी देखता है शाब उसे एलेक्ट्रिक शोग दिये गए थे और यह रूम देखकर वो आप इसे भार हो जाता है अब अगली दिन डेनियल के मेडिकल टेस्ट किये जाते है शाब एक नर्स भी होती है जो लीना के साथ रहती है और जब वो डेनियल के कपड़े उठाती है तो उन कपड़ों में उसे क्रोस मिलता है जिसके अंदर लीना और डेनियल की फोटो होती है यह एक रोज लीना ने डेनियल को दिया था नर्ज समझ जाती है कि यह दोनों एक साहत है और इसी की लिए लीना यहाँ पर आई है इसके बाद हम देखते हैं कि एक बार फिर से लीना ओर डेनियल आलो के गुदाम में मिलते हैं जहाँ पे डेनियल लीनो को बताता है कि ये सुरंगे मीलो लंबी फैलियो ही है मैंने याप एक गेट भी देखा है जो पूरी तरह से लोक्त है और मुझे पूरा विश्वास है कि वो रास्ता कोलोनिय से भार जाता है हमें कल रात को यहां से निकलना होगा जो ये एक बार अगर मेरी मेडिकल रिपोर्ट आ गई तो ये मुझे सहरीली गेंसे दे के मार देंगे वो लीना वो बताता है जहाँ पर मैं काम करता हूँ वाँ पर मुझे एक कैमरा मिला है जिससे मैंने अंदर टोश रूम में सुरंग की फोटो खीश लिया तभी ने गड़ी की आवाज आती है और लीना समझ आती है कि उससे तो मैं जो भी कहना है कह दो इतना क्यूं डरते हो हम पे ज़्यादा मरते थे या उन पे मरते हो मैं अब तो चला गया हूँ अब तो जवाब दो क्या तुम हम से अब भी महबत करते हो क्या हूँ क्या तुम हमसे अब भी महबबत करते हो एक बात बताओ तूं यादों में मलते हो क्या तुम उसे अभी महबबत करते हो तुम जिनके हो अभी उनके बादे बताना क्या आता है उनको तुम्हें चुप कराना जानी दे रो रोती समंदल भर दिये क्या तुम भी रो रोती मुदिया बरते हो एक बात बताओ तुम यादों में मलते हो क्या तुम उसे अभी महबबत करते हो मेरी इस गलबा कोई जवाब दे देना एक खुद मूं सबार बार बार करा मैं में प्यार करानू जब प्यार करे में नूँ या ओदर हो जाजी देना प्यार करा मैं इतना प्रकनी और उनकी महबबत में हम तुम से ड़ते थे तुम उसे डरते हो इतना प्रकनी और बार कोई या ओदर में हम तुम से अभी देना प्यार करते हो कोई फैरर बार कर्कनी भी देना प्यार करे लिए अभी ढकर देरों हमकिन है लैपारी जम और में होंगे ना मदम काम जान उसमारी खेर कि दर्थ करते सो एक पार मदम और यहादा कूं किसी गाल क evalu Guerra पेट हो इंधनार तरॉया आपके तब रहिता जा ना नहीं एप्सक्राइब Ypt जिल ठोड़ना पर जाए हम जिसके है भी उसे ठोड़ना पर जाए हुआ हुआ है